प्रश्न सत्रह, एक लड़की ने तीन रुपया में चार नींबुओं को खरीदकर चार रुपया में पाँच नींबुओं की दर से बेच दिया, उसे कितने प्रतिशत की लाभ या हानि हुई? तो क्या कह रहा है प्रश्न में कि एक लड़की ने तीन रुपया में चार नींबुओं को खरीद कर, तो लिखेंगे चार नींबू, चार नींबू का क्रय मूल्य, चार नींबू का, चार नींबू का क्रय मूल्य कितना है, तीन रुपया। ठीक है, खरीद रहा है यानी खरीदना मतलब खरीदने का मूल्य को क्या कहते हैं, क्रय मूल्य। तो तीन रुपया में चार नींबुओं को खरीद कर, यानी तीन रुपया में कितना नींबू खरीद रहा है, चार नींबू। तो इस तरह लिख लेंगे चार नींबू का क्रय मूल्य बराबर तीन रुपया, और चार रुपया में पांच नींबुओं की दर से बेच दिया। देखिए चार रुपया में पांच नींबू बेच रहा है, ठीक है, यानी पांच नींबू का विक्रय मूल्य, पांच नींबू का विक्रय मूल्य बराबर चार रुपया लिख लेंगे। ठीक है, क्योंकि चार रुपया में पांच नींबुओं की दर से बेच दिया, तो इसका मतलब हुआ कि पांच नींबू का विक्रय मूल्य कितना हो गया, चार रुपया। ठीक है, बेचना मतलब विक्रय मूल्य, खरीदना मतलब क्रय मूल्य। तो एक नींबू का विक्रय मूल्य कितना होगा, अतः एक नींबू का विक्रय मूल्य बराबर हो जाएगा चार बटा पाँच रुपया, यानी चार को पाँच से भाग दे देंगे तो हो जाएगा एक नींबू का विक्रय मूल्य। अतः चार नींबू का विक्रय मूल्य कितना होगा, चार नींबू का विक्रय मूल्य हो जाएगा चार बटा पाँच गुना चार रुपया, यानी कितना हो गया, चार चौक सोलह, सोलह बटा पाँच, यानी इसको दशमलव में जब बदल देंगे तो हो जाएगा तीन रुपया बीस पैसा। ठीक है, यानी तीन दशमलव दो शून्य रुपया। तो कह रहा है देखिए चार नींबू का क्रय मूल्य दिया हुआ है और पांच नींबू का विक्रय मूल्य दिया हुआ है, तो हम जब चार नींबू का क्रय मूल्य दिया हुआ है तो चार नींबू का विक्रय मूल्य भी निकाल लेंगे, तभी दोनों बराबर होगा, उसके बाद ही लाभ हानि पता चलेगा। ठीक है, तो इसीलिए देखिए चार नींबू का विक्रय मूल्य हम ज्ञात कर रहे हैं यहाँ पे, तो चार नींबू का विक्रय मूल्य कितना आ गया, तीन रुपया बीस पैसा, यानी तीन दशमलव दो शून्य रुपया, सोलह बटा पाँच रुपया। तो सोलह को पाँच से भाग देंगे तो आ जाएगा तीन दशमलव दो शून्य। तो देखिए चार नींबू खरीद रहा है तीन रुपया में और चार नींबू बेच रहा है तीन रुपया बीस पैसा में। ठीक है, तो बेचने का मूल्य ज़्यादा है, देखिए विक्रय मूल्य में विक्रय मूल्य ज़्यादा है क्रय मूल्य से, चार नींबू का क्रय मूल्य है तीन रुपया और चार नींबू का विक्रय मूल्य है तीन दशमलव दो शून्य रुपया, यानी तीन रुपया बीस पैसा, तो उसको लाभ हो रहा है। तो हम लिखेंगे अतः लाभ बराबर, तो लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। लाभ बराबर क्या होता है? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य कितना है, यानी खरीद रहा है वो कम में, बेच रहा है ज़्यादा में, ठीक है, तो लाभ हो रहा है उसको। देखिए तीन दशमलव दो शून्य रुपया है उसका विक्रय मूल्य चार नींबू का, और चार नींबू का क्रय मूल्य है तीन रुपया, तो विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटा देंगे तो क्या हो रहा है, यहाँ पे लाभ हो रहा है क्योंकि विक्रय मूल्य ज़्यादा है। तो कितना आया, आ गया शून्य दशमलव दो शून्य रुपया, यानी बीस पैसा उसको लाभ हो रहा है। चार नींबू खरीद करके चार नींबू बेचने में उसको बीस पैसा का लाभ हो रहा है, ठीक है। अब हम यहाँ पे प्रतिशत लाभ निकाल लेते हैं। अतः प्रतिशत लाभ या लाभ प्रतिशत, तो प्रतिशत लाभ कैसे निकलेगा, तो इसका सूत्र होता है लाभ बटा क्रय मूल्य, लाभ बटा क्रय मूल्य गुना सौ, लाभ बटा क्रय मूल्य गुना सौ। तो लाभ कितना है यहाँ पे, तो लाभ हो रहा है शून्य दशमलव दो शून्य रुपया यानी बीस पैसा। क्रय मूल्य है तो चार नींबू का क्रय मूल्य तीन रुपया दिया हुआ है, तो क्रय मूल्य की जगह पे क्रय मूल्य लिखेंगे, गुना सौ करेंगे तो आ जाएगा प्रतिशत में, यानी प्रतिशत लाभ। तो अब यहाँ पे देखिए बीस बटा हम लिख सकते हैं तीन गुना सौ गुना सौ, ये कैसे हो गया, तो दशमलव के बाद दो अंक है, देखिए दशमलव के बाद दो अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो बटा में एक पे दो शून्य आ जाएगा यानी सौ, ठीक है। तो सौ तीन के साथ गुना हो जाएगा, दशमलव हटाएंगे तो, तो बीस बटा तीन गुना सौ और गुना सौ लिख लेंगे, सौ से सौ को काट देंगे तो कितना आ गया बीस बटा तीन प्रतिशत, यानी प्रतिशत लाभ कितना हो गया बीस बटा तीन प्रतिशत। तो बीस को जब तीन से भाग देंगे तो आ जाएगा छः तिया अठारह, दो बचेगा शेषफल तो दो यहाँ पे लिख लेंगे और तीन को यहाँ पे, यानी छः पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत, छः पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत, यानी उसको कितना लाभ हो रहा है, छः पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत का लाभ हो रहा है उसको, उस लड़की को। तो इस तरह प्रश्न सत्रह हल करेंगे।